नमस्कार साथियों, जय श्री कृष्णा। सूक्तियों के बढ़ते क्रम में पात्र अपात्र विवेको अस्ति धेनु पन्न गयो इव तृणात संजायते क्षीरम क्षीरात संजायते विषम। देखिए, अच्छे सुभाषित है कि जिस व्यक्ति का जैसा स्वभाव होता है वो ठीक उसी के अनुरूप आचरण करता है। यहाँ दो प्रकार के प्राणियों के विषय में बताया गया है जो दिखाई दे रहा होगा। धेनु गाय, एक तो गाय होती है और दूसरा है पन्नगह। पन्नगह बोलते हैं सांप। इन दोनों के बारे में हम जानेंगे कि पात्र अपात्र, दो शब्द दिख रहे हैं, पात्र प्लस अपात्र, दीर्घ संधि। खोलना यहाँ शब्दों की महिमा ही है। पात्र योग्य और अपात्र अयोग्य, या सुपात्र और कुपात्र, ये दो शब्द हो गए। पात्र अपात्र विवेको अस्ति, सुपात्र में और कुपात्र में जो विवेक है वो सोचने समझने की जो कार्य प्रणाली है वो धेनु पन्न गयो इव, गाय और सांप के इव यानी समान, धेनु और सांप के समान होती है। जैसे एक तो है धेनु जो तृणात घास संजायते खा करके, खा करके क्षीरम दूध देती है। एक तो गाय है जो घास खा करके भी क्या देती है, दूध। ये तो है सुपात्र के लक्षण। योग्य के लक्षण, योग्य कौन है, धेनु गाय। और एक जो सांप है पन्नगह है क्षीरात, दूध पी करके, दूध संजायते पीकर विषम जहर प्रकट करता है, जहर प्रकट करता है। यहां संजायते से अर्थ हम दोनों जगह ले सकते हैं ग्रहण करके, ताकि कंफ्यूज नहीं हो, ग्रहण करके, संजायते ग्रहण करके।
ग्रहण करके। तो देखिए, दो प्रकार, एक पात्र होता है, एक अपात्र होता है, एक सुयोग्य होता है, एक कुयोग्य होता है। इनमें जो स्वाभाविक विशेषताएं होती हैं वो कुपात्र को यदि हम अच्छी बात बताएंगे तो भी वो उसका बुरा अर्थ निकालता है, अच्छी बात बताने पर भी। और पात्र को अच्छी बात बताने पर वो अच्छा, कम बात बताने पर भी बेस्ट अर्थ निकालता है। जैसे एक गाय है जो घास ग्रहण करके भी दूध देती है, और एक पन्नगय है अर्थात सांप है जिसको दूध पिलाने पर भी वो जहर उगलता है। इस प्रकार से पात्र और अपात्र स्वाभाविक रूप से ही बन जाते हैं। देखिए इस प्रकार से आगे बढ़ते जाएं, पढ़ते जाएं। विशेष इनमें कोई बात नहीं है। जो सूक्तियों वाला है वो लगभग मैं बताता रहता हूँ कि या तो सूक्ति आएगी यहाँ से, और या फिर ऐसे कि ऐसे आपके सामने ये पद्यांश आ जाएगा जिसके बारे में व्याकरणात्मक टिप्पणी, छंद, अलंकार आदि पूछ लिया जा सकता है, या यहीं से भी क्वेश्चन कर लिया जाए। तो कुल मिलाकर के इनका अर्थ आना चाहिए। अर्थ आएगा जब व्याकरण हमारी क्लियर होगी और शब्दांश हमारे क्लियर होंगे। और इतने कठिन ये है नहीं, कक्षा 10 से लिए गए हैं, जो कक्षा 10 के विद्यार्थी भी इसको आराम से पढ़ सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।